हेलो दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं Asus Zenfone Max Pro M two की। आप लोगों को पता होगा, मैंने आप लोगों को बताया था काफ़ी दिनों से मेरे पास ये पड़ा हुआ है। तो आज की इस वीडियो में इसके अनबॉक्सिंग करेंगे, फ़ोन कैसा है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, क्या कुछ इसके खास फीचर्स हैं। साथ में दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक खास यहाँ पर गिफ्ट भी है कि आज के इस वीडियो हम इसका जो है गिव अवे भी करने वाले हैं। तो गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना है उसके लिए वीडियो आपको जो है पूरा एंड तक देखना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं यहाँ पर आज का वीडियो। लेकिन दोस्तों उससे पहले जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कीजिए, साइड में जो बेल आइकन आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए और उसके बाद लाइक बटन पर जरूर से क्लिक कीजिए। तो दोस्तों ये है बॉक्स यहाँ पर Asus Zenfone Max Pro M two का। बॉक्स के ऊपर आप लोग देख सकते हैं फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस पीछे की तरफ मेंशन किए गए हैं। मैं आप लोगों को बता देता हूं कि मेरे पास यहाँ पर four G B RAM variant है, इसमें आपको जो है सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है। और जो प्रोसेसर इस स्मार्टफोन में आपको मिलता है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी वाला मिलता है। और यहाँ पर आपको जो है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई, सिक्स पॉइंट थ्री इंच का एक full H D plus display इसमें आपको मिलता है। और यहाँ पर आपको डुअल फोर जी वोल्टी का सपोर्ट मिल जाता है, डुअल रियर कैमरा यहाँ पर आपको मिलता है। तो चलिए फिलहाल बॉक्स को ओपन करते हैं और बाकी जो फीचर्स है वो मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ। तो फिलहाल बॉक्स आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी यहाँ पर जो है अच्छी डिजाइनिंग की गई है बॉक्स की। और बॉक्स के अंदर जो ये पैकेट दिया गया है वो भी यहाँ पर काफ़ी कलरफुल पैकेट दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पर लग रहा है। इस पर लिखा हुआ है we love photos. तो asus फिलहाल ये लोगो अपना लेकर चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस पैकेट के अंदर क्या है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपको मिलती है सबसे पहले जो सिम इजेक्टर पिन है वो यहाँ पर आपको दी गई है। और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ एक यूज़र मैनुअल गाइड और जो यहाँ पर वारंटी कार्ड वगैरह वो यहाँ पर मिल जाती है। साथ में एक और पैकेट यहाँ पर आपको मिलता है जिसमें आपको ये सिलिकॉन केस प्रोवाइड किया गया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको जो है अलग से परचेज नहीं करना पड़ेगा आपके स्मार्टफोन के लिए केस, और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का भी है। और दोस्तों ये है यहाँ पर हमारा phone Asus Zenfone Max Pro M two. तो आप लोग देख सकते हैं मैक्स ड्यूरेबिलिटी यहाँ पर दिखाई गई कि मैक्स बैटरी और मैक्स परफॉर्मेंस यहाँ पर जो है मेंशन किया गया है, जो यहाँ पर पैकेट दिया गया है फ़ोन के साथ में। और चलिए इस पैकेट से हम फ़ोन को निकाल लेते हैं और फ़ोन कैसा है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो पीछे की तरफ जो ग्लास फिनिशिंग यहाँ पर आपको दी गई वो काफ़ी अच्छी मुझे तो यहाँ पर लग रही है। और फिलहाल बॉक्स कंटेंट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको यू एस बी केबल दी गई है और जो चार्जिंग अडेप्टर आपको प्रोवाइड किया गया है वो फाइव वोल्ट टू एम्पियर वाला चार्जिंग अडेप्टर प्रोवाइड किया गया है। तो दोस्तों चलिए आप फ़ोन पर आते हैं और ये रहा आपका Asus Zenfone Max Pro M two. Phone देखने में काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट थ्री इंच का एक जो है full H D plus display मिलता है और नॉच भी यहाँ पर आपको प्रोवाइड की गई है। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक पंद्रह हज़ार रुपये के स्मार्टफोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सिक्स का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे नॉच के ऊपर जो आपको स्पीकर भी प्रोवाइड किया गया है और ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको जो है जो है सेकेंडरी माइक्रोफोन दिया गया है। और इस तरफ यानी कि आप राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम रॉकर की और जो पावर बटन है वो यहाँ पर दिया गया है। जबकि फ़ोन के नीचे की तरफ यहाँ पर आपको जो है स्पीकर दिया गया है, जो मेन स्पीकर है आपका, और यहाँ पर आपको यू एस बी पोर्ट दिया गया है। उसके बाद जो है आपको मेन यहाँ पर जो माइक है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है और three point five M M वाला जो ऑडियो जैक है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। जबकि फ़ोन के लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो है सिम ट्रे प्रोवाइड की गई है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस तरह की यहाँ पर आपको सिम ट्रे मिलती है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है ट्रिपल स्लॉट वाली सिम ट्रे प्रोवाइड की गई, यानी कि यहाँ पर आप जो है डुअल सिम तो यूज़ कर ही सकते हैं, इसके साथ ही आप जो अपना एस डी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। फ़ोन का जो बैक पैनल है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी यहाँ पर जो है जो है शाइनी बैक पैनल आपको मिल जाता है, ग्लास फिनिशिंग यहाँ पर आपको मिलती है। और पीछे की तरफ जो आपको डुअल कैमरा सेटअप मिल जाता है। जो मेन सेंसर है यहाँ पर वो ट्वेल्व मेगापिक्सल का है, जबकि सेकेंडरी सेंसर आपको यहाँ पर फाइव मेगापिक्सल का मिलता है। जो मेन सेंसर है वो यहाँ पर Sony I M X four eight six वाला सेंसर यहाँ पर आपको दिया गया है और फिंगरप्रिंट स्कैनर पीछे की तरफ मिलता है, साथ में एल ई डी फ्लैश light और asus की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो स्टाइल के मामले में Asus Zenfone Max Pro M two काफ़ी बड़ा अपग्रेड है यहाँ पर Asus Zenfone Max Pro M one से। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि फ़ोन देखने में बिल्कुल यहाँ पर ज़बरदस्त फ़ोन है। और चलिए फ़ोन को कर लेते हैं ऑन और दिखाते हैं जो सॉफ्टवेयर किस तरह का यहाँ पर आता है, किस तरह का ओ एस आपको मिलता है और किस तरह की इसकी परफॉर्मेंस है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो फेस अनलॉक वाला फीचर है उसे यहाँ पर जो है सेटअप कर लेते हैं। देखते हैं कि लो लाइट आप लोग देख सकते हैं काफ़ी लो लाइट है रूम में, फिर भी देखते हैं कि जो यहाँ पर फेस अनलॉक वाला फीचर है वो काम करता है या नहीं करता है। तो मैं अपना फेस डाटा यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर लाइट काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी जो है काफ़ी जल्दी जो है रिकॉग्नाइज कर लिया है और हमारा फेस अनलॉक यहाँ पर सेटअप हो चुका है। इसे टेस्ट जो है हम बाद में करेंगे। तो फिलहाल हमारा फ़ोन यहाँ पर बिल्कुल जो है ऑन हो चुका है पहली बार। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो ओ एस आपको मिल रहा है वो प्योर एंड्रॉइड एट पॉइंट वन, यानी कि यहाँ पर आपको एंड्रॉइड ओरियो जो कि स्टॉक ओ एस है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको किसी तरह का कोई भी कस्टमाइज ओ एस नहीं मिलता है, कोई भी ब्लोटवेयर ऐप यहाँ पर आपको नहीं मिलता है। सिर्फ जो मेन ऐप्स है, जो गूगल के ऐप्स है, वही यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन कौन से ऐप्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो यहाँ पर आपको जो है गूगल के सभी ऐप्स मिल जाते हैं। इसके साथ ही asus की तरफ से कुछ है कि यहाँ पर टूल्स वाले जो ऐप हैं वो दिए गए हैं, जिसमें आपका मेन जो ऐप है वो एफ एम रेडियो वाला ऐप है, जबकि फेसबुक मैसेंजर, फेसबुक ऐप और इंस्टाग्राम, ये कुछ जो है थर्ड पार्टी ऐप्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। इसके अलावा कोई भी थर्ड पार्टी ऐप आपको इस स्मार्टफोन में नहीं मिलता है। तो चलिए फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर चलते हैं और जो यहाँ पर कितनी स्टोरेज है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो फिलहाल हम सेटिंग्स में आ चुके हैं और यहाँ पर है स्टोरेज ऑप्शन। तो देखिए यहाँ पर आपकी जो ten point five two G B है वो यहाँ पर यूज़ की गई है सिक्सटी फोर जी बी में से, यानी कि सिक्सटीन परसेंट जो है यहाँ पर यूज़ की गई है। और मैंने फिलहाल अभी इसे यूज़ नहीं किया है। तो फिलहाल जो ओ एस वगैरह है और जो ऐप्स यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं उनमें करीबन जो है टेन जी बी जो है ये मेमोरी ले रहा है फिलहाल। और बात करें अबाउट सेक्शन की, तो चलिए अबाउट सेक्शन में हम चलते हैं। तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर अबाउट फ़ोन में आपको जो है फ़ोन के बारे में और इन्फॉर्मेशन दी गई है।
एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पर एट पॉइंट वन जीरो यहाँ पर आपको मिल रहा है और जो सिक्योरिटी पैच लेवल यहाँ पर आपको मिल रहा है वो एक अक्टूबर दो हज़ार अठारह का मिल रहा है। एंड्रॉइड ओरियो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस फोन के जो सबसे मेन फीचर्स है जो मुझे सबसे अच्छे लगे वो एक तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी यहाँ पर आपको मिलती है और फोन काफ़ी लाइट वेट है और यहाँ पर आपको स्टॉक ओ एस मिल रहा है, यानी कि आपका फ़ोन बिल्कुल भी यहाँ पर लैग नहीं होने वाला है। तो चलिए अब हम यहाँ पर जो है कैमरा टेस्ट कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि रियर में आपको जो है डुअल कैमरा सेटअप मिलता है। मेन सेंसर आपका ट्वेल्व मेगापिक्सल का, जबकि सेकेंडरी सेंसर यहाँ पर आपको जो है फाइव मेगापिक्सल का दिया गया है। और जो फ्रंट कैमरा दोस्तों यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है वो थर्टीन मेगापिक्सल का प्रोवाइड किया गया है और उसके साथ में भी आपको जो है L E D flash light provide की गई है। तो यहाँ पर मेन कैमरा फीचर्स मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है मोड दिए गए हैं, ऑटो मोड वगैरह जो है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में जो है फेस ब्यूटी वाला मोड यहाँ पर आपको दिया गया है और काफ़ी ज़्यादा फिल्टर्स जो ब्यूटी फिल्टर्स हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। साथ में और भी बहुत सारे फिल्टर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, जबकि यहाँ पर जो बुके इफेक्ट वाला फीचर है वो भी प्रोवाइड किया गया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस स्मार्टफोन में जो ए आई वाले फीचर्स है वो अभी अपडेट आने वाला है। asus ने जब इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया था बताया था कि काफ़ी ज़्यादा ए आई वाले फीचर्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, तो जल्दी ही आपको यहाँ पर ए आई वाले फीचर्स भी देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ फिल्टर्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और बात की जाए वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर आप जो है फुल एच डी में तो वीडियो रिकॉर्ड कर ही सकते हैं। इसके साथ जो है आप फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिलता है। तो ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट यहाँ पर आपको मिलता है। तो मैंने कुछ एक कैमरा सैंपल्स यहाँ पर जो है क्लिक किए हैं, वो मैं फिलहाल आप लोगों को दिखा देता हूँ और आप लोग इनको देखकर जज कर सकते हैं कि किस तरह का यहाँ पर Asus Zenfone Max Pro M two का कैमरा है। तो दोस्तों ये है कुछ कैमरा सैंपल्स जो कि यहाँ पर इंडोर के हैं और काफ़ी कम लाइट यहाँ पर है, फिर भी जो कलर्स है वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और डिटेल्स भी आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी डिटेल्स यहाँ पर फोटोज़ की आ रही है। और ये दूसरा फोटो आप लोग देख सकते हैं, इसमें भी काफ़ी अच्छी डिटेल यहाँ पर आ रही है और ये काफ़ी कम लाइट में जो है यहाँ पर लिया गया है। और दोस्तों ये फोटो जो आप लोग देख रहे हैं ये मैंने आउटडोर में लिया है, तो फोकस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरह से यहाँ पर जो है ऑब्जेक्ट पर फोकस किया गया है। और ये जो है फ्रंट कैमरे से लिया गया है, तो ये बिना किसी ब्यूटी मोड के लिया गया है, जबकि ब्यूटी मोड के साथ में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने फिलहाल अभी कैप्चर किया है, तो रूम के अंदर काफ़ी कम लाइट भी फिर भी जो है फोटो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आ रहा है और ये भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर वीडियो सैंपल भी एक शेयर कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो Asus Zenfone Max Pro M two का कैमरा है वो काफ़ी अच्छा कैमरा है, वीडियो के मामले में बहुत ही ज़बरदस्त कैमरा है और काफ़ी जल्दी ये आपके ऑब्जेक्ट पर फोकस करता है। आप लोगों ने देखा होगा जो फ्लावर्स थे वहाँ पर काफ़ी जल्दी फोकस कर रहा था। तो वीडियो के मामले में ज़बरदस्त कैमरा है और अभी ए आई वाले फीचर्स आ जाएंगे तो फिर और ज़बरदस्त जो है कैमरा यहाँ पर होने वाला है Asus Zenfone Max Pro M two का। तो चलिए अब हम फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर टेस्ट कर लेते हैं। तो फिलहाल हम फिंगरप्रिंट सेंसर जो है टेस्ट करें, आप लोग देख सकते हैं जो है टच करते ही हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पर जो है ऑन हो रहा है। आप लोग देखेंगे अनलॉक हो रहा है टच करते ही। और फेस अनलॉक वाला फीचर भी मैं जो है टेस्ट करके दिखा देता हूँ। लाइट काफ़ी कम है रूम में, फिर भी जो है हमारा फ़ोन जो है यहाँ पर काफ़ी जल्दी ऑन हो रहा है, यानी कि दोनों ही फीचर काफ़ी अच्छी तरह से काम करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर बात की जाए और फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको साउंड के मामले में भी एक ज़बरदस्त फीचर दिया गया है कि यहाँ पर आपको फाइव मैग्नेट वाला स्पीकर प्रोवाइड किया गया है स्मार्ट एम्प के साथ में। तो अगर आप जो है यहाँ पर म्यूजिक लवर हैं तो आपको किसी एक्सटर्नल स्पीकर की आवश्यकता नहीं रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी ज़बरदस्त स्पीकर प्रोवाइड किया गया है। प्राइस की बात करें तो जो थ्री जी बी रैम variant है जिसमें आपको बत्तीस जी बी का स्टोरेज मिलता है दोस्तों, उसकी कीमत है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जबकि फोर जी बी रैम variant की कीमत है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और फिलहाल मेरे हिसाब से तो ये स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है पंद्रह हज़ार रुपये में। फाइनली दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आप लोगों के लिए न्यू ईयर गिफ्ट की। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इस स्मार्टफोन का गिव अवे करने जा रहा हूँ और आप लोगों को बस इस वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ में, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर या जो भी सोशल मीडिया अकाउंट आप यूज़ करते हो तो वहां पर इस वीडियो को शेयर करना है। उसके बाद में इस वीडियो को आपको लाइक करना है, चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और जो साइड में बेल आइकन आता है वो भी आपको प्रेस करके रखना है। तो जैसे ही इस वीडियो पर वन मिलियन जो है व्यूज़ कंप्लीट हो जाएंगे, तुरंत हम यहाँ पर दोस्तों गिव अवे का रिजल्ट अनाउंस कर देंगे। तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए अपने थॉट्स नीचे कमेंट सेक्शन में। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।